केंद्र सरकार की तरफ से पिछले साल पारित किए गए 3 कृषि कानूनों के विरोध में संयुक्त किसान मोर्चा ने 26 मार्च को Bharat Bandh का ऐलान किया है। किसान लगभग पिछले 4 महीने से 3 नए कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली की सीमाओं पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक संयुक्त किसान मोर्चा ने 26 मार्च को सुबह 6 से शाम 6 बजे तक Bharat Bandh का आह्वान किया है। किसान नेता दर्शन पाल ने कहा, हम देश के लोगों से इस Bharat Bandh को सफल बनाने और उनकी अन्नदाता का सम्मान करने की अपील करते हैं। हजारों की संख्या में किसान दिल्ली की सीमाओं पर नए कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। कई विपक्षी दलों ने बंद का समर्थन किया है। किसान संगठनों ने ऐलान किया कि 28 मार्च को वे होलिका दहन पर नए कानूनों की प्रतियां जलाएंगे। आइए जानते हैं 26 मार्च को Bharat Bandh के दौरान क्या क्या खुला रहेगा और क्या बंद। 26 मार्च को किसान का Bharat Bandh सुबह 6 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक रहेगा। इस दौरान रेल, सड़क यातायात बाधित होने की आशंका है। दुकानों को बंद रखा जाएगा। सार्वजनिक स्थलों को भी बंद रखा जाएगा। किसान नेताओं के अनुसार किसी कंपनी या फैक्ट्री को बंद नहीं कराया जाएगा। हालांकि बंद के दौरान सभी आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाएं चालू रहेंगी। पेट्रोल पंप, मेडिकल स्टोर जैसी जरूरत की जगहें खुली रहेंगी। कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का प्रदर्शन 26 नवंबर को शुरू हुआ था और 26 मार्च को 4 महीने पूरे हो रहे हैं। किसान दिल्ली के सिंघू, टीकरी और गाजीपुर बॉर्डर पर डटे हुए हैं। इस दौरान सरकार के साथ किसानों की कई दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन अभी तक सहमति नहीं बन पाई है।
न रुके, न थके, न झुके और आज दोबारा आ गए।
अगर मैं पाकिस्तान का कोच बना तो बिल्कुल बताऊंगा, अभी क्या बताऊंगा।
जब कंगना फिल्म में होती है तो कितने लोगों को दिक्कत होती है, ये आप खुद नोटिस कीजिए।
मैं आपके तरह किताबें पढ़ के नहीं आता हूं, लेकिन ग्राउंड की रियलिटी महसूस करके।